आज हम सब यहाँ पे सुभाष पालेकर प्राकृतिक खेती जागृति समारोह में उपस्थित हुए हैं और इस उपस्थित में हमें यहाँ पे जिनकी उपस्थिति है, ऐसे हमारे गुजरात राज्य के परम आदरणीय महोदय राज्यपाल श्री आचार्य देवव्रत जी एवं मंचस्थ उपस्थित nilkanthdham Poicha swaminarayan Gurukul से पूज्य कैवल्य स्वामी जी, एसपीएनएफ प्राकृतिक कृषि के प्रचार में जो हमेशा कार्यान्वित रहते हैं ऐसे प्रफुल्ल भाई सेंजलिया, श्रीमान श्री कांजी भाई भालाड़ा, धनजी भाई राखोलिया और इस मंच में यहाँ पे ये आमंत्रण को स्वीकार करके यहाँ पे पधारे उपस्थित समाज श्रेष्ठी श्री मथुर भाई सवाणी, लालजी भाई पटेल, वेलजी भाई सेठा और सर्व खेडूत मित्रों और आमंत्रित मेहमानों और भाइयों और बहनों, हम जैसे जानते हैं कि ये सूरत जो भूमि है वो सर यहाँ पे हमारी सूरत की भूमि को बलवान भूमि माना जाता है। इस भूमि ने और इस स्थान ने कई सारे ऐसे क्रांतिकारी समाज सेवा के जो सेवा कार्य हुए उनको यहाँ से प्रवाहित किए हैं और सूरत ऐसे काफ़ी कार्यों का और नए शुरुआतों का साक्षी रहा है। ऐसे ही गुजरात में मैं ज़रूर कहूँगा आज कि जब से आपने गुजरात के राजभवन में पद ग्रहण किया तब से गुजरात की भूमि को और पूरे किसान समुदाय को बहुत बड़ा बल मिला है। और हम यह भी कह सकते हैं कि गुजरात के नहीं लेकिन पूरे भारतवर्ष के वर्ष के इतिहास में जितने भी राजभवन हैं वो सब राजभवनों में से आज गुजरात का राजभवन सबसे ज़्यादा कार्यान्वित है, वो सब आपकी वजह से ही है। आपने नॉर्थ india में भी हरियाणा, हिमाचल प्रदेश जैसे क्षेत्रों में गुरुकुल संस्कृति का प्रवर्तन एवं व्यसन मुक्ति हो, ड्रग्स के सामने बड़ी लड़ाई हो, मुहिम हो और गुरुकुल संस्कृति का प्रचार के साथ साथ प्राकृतिक कृषि का प्रचार में बहुत बड़ा कार्य किया था। और यही कार्य यहाँ आके आपने जो सब लोगों को प्रेरित करते हुए कार्यान्वित रह के जो ऊर्जा दी, उसका पूरा का पूरा श्रेय सर आपको जाता है। क्योंकि आज गुजरात का हर एक जिला, हर एक गांव, हर एक खेडूत आपका मार्गदर्शन से बहुत प्रेरित है और एक प्राकृतिक कृषि के क्षेत्र में बहुत बड़ी जागृति आई है, उसका पूरा श्रेय आपको जाता है। और मैं ये भी बताना चाहूँगा कि आपने जो ये सेवा यज्ञ की शुरुआत की है, उसका लास्ट मंथ दिसंबर में ही पूरे ही राष्ट्र ने, प्रधानमंत्री ने जो नडियाद में बहुत बड़ा अधिवेशन हुआ था उसको संबोधित करते हुए खुद प्रधानमंत्री ने ऐसा कहा कि आपका जब प्रवचन शुरू था तो प्रधानमंत्री का उसके बाद के उद्बोधन में प्रधानमंत्री ने कहा कि आज से मैं सब लोगों को विनय पूर्वक आग्रह करता हूं कि ये जो प्राकृतिक कृषि का अभियान है ये एक जन आंदोलन बन जाना चाहिए। इतना ही नहीं, प्रधानमंत्री ने और आगे बढ़ते हुए कहा कि आपका जो प्रवचन था पूरा प्राकृतिक कृषि के बारे में जो मार्गदर्शन था, एक विद्यार्थी की भांति प्रधानमंत्री जी खुद सुन रहे थे। ज़्यादा वक्त नहीं लूँगा मैं यहाँ पे, लेकिन आप यहाँ पे हमारा आमंत्रण स्वीकार करके पधारे हैं तो सबकी ओर से मैं हृदय से आपने इतने व्यस्त शेड्यूल के अंदर भी वक्त निकाला और आपकी पावन उपस्थिति से हम सबको प्रेरित किया है। और सर, आपके ऐसे ही सेवा यज्ञ पूरे गुजरात में नहीं लेकिन पूरे भारतवर्ष में चलता रहे, क्योंकि मैं दृढ़ विश्वास से कहता हूँ, मैंने पहले भी कहा है कि जो आत्मनिर्भर भारत का हमारा मिशन है, जब हमारा किसान आत्मनिर्भर बनेगा तब हमारा हर एक गांव आत्मनिर्भर बनेगा, जब हमारा गांव आत्मनिर्भर बनेगा तब ही हमारा भारत आत्मनिर्भर बनेगा, क्योंकि हमारा जो देश है, राष्ट्र है, वो कृषि प्रधान है। और साथ में मुझे अपार प्रसन्नता ये बात की भी हो रही है कि अब तो हमारे संत लोगों ने भी आपसे प्रेरणा लेके ही भगवाधारी संत लोगों की फौज ने भी अभियान हाथ में लिया है। तो मैं ज़रूर कहूँगा कि अब समाज में ज़रूर नई क्रांति आएगी। आपकी प्रेरणा से आज पूरा हमारा पाटीदार समाज की बहुत सारी सेवा कार्यों पहले भी किया है। बेटी बचाओ, जल संचय का, जल सिंचाई का और चेक डैम निर्माण का कार्य यहाँ पे बैठे पद्मश्री मथुर भाई सवाणी एवं लालजी भाई पटेल, पूर्व पाटी समस्त पाटीदार समाज प्रमुख, उन्होंने बहुत बड़ा अभियान पहले भी चलाया था। उसकी वजह से पूरे गुजरात के गांव-गांव में एक नई जागृति आई थी और आज वापस पाटीदार समाज इस अभियान में जुड़ रहा है। तो मैं दृढ़ विश्वास से कह रहा हूँ कि ये कार्य अभी रुकने नहीं वाला और भारत वापस पूरे ही विश्व में अपना नाम सर्वोच्च शिखर पे भारत रहेगा, ऐसा मेरा दृढ़ विश्वास है। सबका मैं पूरे समाज और सब संस्थाओं की ओर से तहे हृदय से सबका मैं अभिवादन करता हूँ, सबका स्वागत करता हूँ।